हेलो my dear student, मैं राजेश कुमार और THE SELECT ऑनलाइन क्लासेस में एक बार आपका फिर से स्वागत करता हूं। हम टाइम एंड वर्क पढ़ रहे हैं हम लोग, और टाइम एंड वर्क की इससे पहले 10 वीडियो प्लेलिस्ट में पड़ी हुई है, तो आप उनको एक बार जाके देखिए, आपको वहां से फायदा मिलेगा और वहां से आप बेसिक चीजें सीखेंगे। जब आप बेसिक चीजें सीखेंगे तो एडवांस क्वेश्चन आपको समझ में आएगा। मैंने आपको पहले भी कहा कि मैं जो चैप्टर पढ़ाऊंगा आपको इस चैनल पे वो मोर देन सफिशियंट होगा किसी भी वनडे एग्जाम के लिए, किसी भी वनडे कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए, इवन GROUP D से लेके सीजीएल मेंस तक सारे एग्जाम कवर होंगे। तो आप एक बार स्टार्टिंग से देखिए, सारे एग्जाम कवर होंगे, कोई भी एग्जाम आपका छूटेगा नहीं। चलिए तो आज हम नेक्स्ट टाइप पे बढ़ते हैं, जो अगला टाइप हम लोगों का होगा मेन और ओमेन पे, ठीक है। तो चलिए आज का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा, आप लोग नोट करिए और एक बार वीडियो को पॉज करिए और सॉल्व करने की कोशिश करिए, ठीक। दिया गया है four man complete a work in six days and three women complete the same work in sixteen days. Then find one man and two women together in how many days complete the total work in together. देखिए सवाल यह है कि चार आदमी किसी काम को छह दिन में कर सकते हैं और तीन आदमी उसी काम को सोलह दिन में कर सकते हैं। तो चार आदमी, ध्यान दीजिए, चार आदमी किसी काम को छह दिन में करते हैं और आगे क्या दिया हुआ है कि तीन औरत उसी काम को सोलह दिन में कर सकती है। तीन औरत उसी काम को कितने दिन में कर सकती है? सोलह दिन। ये बात क्लियर है? देखिए ये दोनों ही टोटल वर्क को रिप्रेजेंट कर रहा है। भाई चार आदमी छह दिन में कर सकते हैं किसी काम को, उसी काम को तीन वोमेन सोलह दिन में कर सकती हैं। बात क्लियर है ना? अच्छा, यहाँ पूछा क्या गया है आपसे? आपसे ये पूछा गया है एक आदमी और दो औरत उसी काम को कितने दिन में करेंगे। तो ये भी इसके बराबर हो सकता है, एक आदमी और दो औरत, एक आदमी प्लस दो औरत, हमने मान लिया कि एक दिन में करेंगे। ये तीनों ही काम बराबर हैं, ये तीनों एक ही काम को रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि भाई चार आदमी करें तो उसी काम को छह दिन में करेंगे, अगर उसी काम को तीन औरत करती है तो सोलह दिन लगेंगे, उसी काम को एक आदमी प्लस दो औरत कितने दिन में करेंगे, तो हमने क्या मान लिया एक दिन। एक बात समझिए, दो वर्ड होते हैं, एक तो होता है या और एक होता और। इसकी इंग्लिश क्या होती है एंड, इसकी हिंदी क्या होती है और। जैसे मैं कहूं कि राम या श्याम, मैं कहूं राम एंड श्याम, और मैं दूसरा वर्ड लूं राम या श्याम, इन दोनों में क्या डिफरेंट है? इन दोनों में जो ये वर्ड कनेक्टर है और या एंड, और मतलब होता है या मैं कहूं राम या श्याम, राम या श्याम आर थीप्स, इसका मतलब राम या तो राम चोर है या तो श्याम चोर है, यानी दोनों में से कोई एक है, या तो राम चोर है या तो श्याम चोर है। अगर मैं कहूं कि Ram and Shyam are thief, इसका मतलब राम और श्याम दोनों थीप है, तो एंड का मतलब दोनों को लेंगे, आर का मतलब सिर्फ एक को। बात क्लियर है ना? ठीक है। देखिए तो चार आदमी छह दिन में करते हैं और तीन औरत कितने दिन में करती है? सोलह दिन में। तो यहां से एक आदमी और एक औरत की इफिशियंसी निकल जाएगी कि एक दिन में वो कितना काम करते हैं, तो क्या निकल जाएगा चौबीस एम बराबर यहां कितना हो जाएगा अड़तालीस डब्ल्यू, डब्ल्यू का मतलब ओमेन, एम का मतलब मेन, तो मेन और ओमेन की इफिशियंसी क्या निकलेगी टू इस टू वन। चौबीस से भाग देंगे अड़तालीस में तो क्या निकल जाएगा टू इस टू वन। इसका मतलब आदमी करता है दो काम, औरत करती है एक काम। आदमी करता है दो काम, औरत करती है एक काम। ये वैल्यू आप यहाँ पुट कर देंगे तो भी टोटल वर्क निकल जाएगा, ये वैल्यू आप यहाँ पुट कर देंगे तो भी टोटल वर्क निकल जाएगा, कहीं भी पुट कर देंगे आप टोटल वर्क निकल जाएगा। यहाँ पुट कर देते हैं तो आदमी करेगा दो काम, तो चार आदमी कितना करेंगे, एक आदमी दो काम तो चार आदमी कितना काम, आठ काम, और ये करेंगे छह दिन तक तो कितना हो जाएगा फोर्टी एट, अड़तालीस, यानी टोटल वर्क कितना है, ये कुल कार्य है टोटल वर्क। टोटल वर्क कितना हो गया अड़तालीस। अब इसी काम को कौन करेगा, एक आदमी दो औरत कितने दिन में करेगा, तो एक आदमी काम कितना करेगा आप बताइए, एक आदमी काम करेगा दो और एक औरत करती है दो काम, तो दो औरत कितना करेंगी दो काम, और कितने दिन तक करेगी, तो मैंने मान लिया एक्स दिन, और करना कितना अड़तालीस, तो एक्स के लिए सॉल्व करेंगे तो अड़तालीस को आप भाग देंगे चार से, तो आंसर क्या आएगा बारह। ठीक, अभी मैं थोड़ा सा इसको कैसे सॉर्ट करना है मैं बताऊंगा अभी चीजें, पहले आप डिटेल में समझिए थोड़ा सा कि 24 आदमी 48 दिन, यहां से मेल और मेल और फीमेल की इफिशियंसी निकल जाएगी कि भाई आदमी करेगा दो काम और औरत करेगी एक। तो अब यहां से आप ये वैल्यू यहां पुट करेंगे या यहां पुट करेंगे तो ये टोटल वर्क निकल जाएगा, और ये सारे बराबर हैं तो यहां से आपका टोटल वर्क आ गया 48, आदमी करेगा दो काम तो ये हो जाएगा आठ, और छह दिन तक कंटिन्यू करते हैं इसका मतलब कि 48 रहा होगा टोटल वर्क, कुल कार्य। इसी काम को एक आदमी दो औरत को कराना है तो कितने दिन लगेगा, एक आदमी करेगा दो काम और एक औरत करेगी एक काम, तो दो गुणे एक करेंगे तो ये भी दो हो जाएगा, तो चार को एक्स दिन में समाप्त करेंगे, एक्स के लिए सॉल्व करेंगे तो वैल्यू क्या आ जाएगी बारह दिन, यानी ये बारह दिन में काम कंप्लीट हो जाएगा। इसी को अगर आप थोड़ा सा और शॉर्ट करना चाहें, थोड़ा सा आसान करना चाहें, तो देखिए मैं आपको तरीका सिखा रहा हूं कि आप इसको कैसे जल्दी कर सकते हैं।
ध्यान दीजिए, जैसे आपने क्या देखा, आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं, मैं आपको तरीका सिखा रहा हूं, बिल्कुल स्मार्ट वर्क। आपने क्या देखा, सोलह तिया अड़तालीस और छह चौको चौबीस, सोलह तिया अड़तालीस और छह चौको चौबीस, तो बताइए चौबीस अड़तालीस का एलसीएम क्या होगा? तो आप कहेंगे सर अड़तालीस। चौबीस अड़तालीस का एलसीएम क्या होगा? तो आप कहेंगे सर अड़तालीस। इसका मतलब टोटल वर्क अड़तालीस। बहुत आसान मेथड आपको सिखाऊंगा, बिल्कुल one of the shortest method, ठीक है भाई। सोलह तिया अड़तालीस और छह चौको चौबीस, तो अड़तालीस चौबीस का एलसीएम अड़तालीस। इसका मतलब ये भी अड़तालीस और इसको भी अड़तालीस बराबर करना पड़ेगा, क्योंकि आपने टोटल वर्क क्या मान लिया, टोटल वर्क आपने अड़तालीस मान लिया, तो ये भी अड़तालीस के बराबर होगा, ये भी अड़तालीस के बराबर होगा और इसको भी अड़तालीस के बराबर करना पड़ेगा। तो अगर ये अड़तालीस होगा तो कैसे होगा, इसका मतलब मेल के जगह दो रखना पड़ेगा, तभी तो होगा छह चौको चौबीस, चौबीस दूना अड़तालीस, और इसके जगह क्या रखेंगे आप वन, सोलह तीन अड़तालीस, अड़तालीस एक कम अड़तालीस। इसका मतलब मेल की इफिशियंसी दो है और वोमेन की कितनी है, एक। आसान है, यानी एक आदमी कितना काम करता है, दो काम, औरत कितना करती है, एक काम। अब कराना कितने हैं, इतने लोगों से, तो एक आदमी करेगा दो काम और दो औरत करेगी चार काम, तो हो जाएगा दो प्लस दो एक कम दो, तो दो और दो चार, चार से सिंप्लीफाई करेंगे तो कितने बार में जाएगा, बस एक लाइन में सवाल का ही आंसर आ जाएगा। बात क्लियर, एक लाइन से ज्यादा नहीं, दूसरा लाइन हम नहीं लेंगे, पहले ही लाइन में हम सवाल को सॉल्व कर देंगे। क्लियर है ना? चलिए, पहले मैंने आपको बताया कि आप थोड़ा इसको डिटेल में समझिए, फिर हम आपको बताएंगे कि आप तुरंत कैसे कर सकते हैं। जो हमारा एलसीएम होगा वही टोटल वर्क होगा। क्लियर है ना? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर आप लोग नोट कर लीजिए। तीन आदमी किसी काम को सोलह दिन में पूरा कर सकते हैं, जबकि छह औरत उसी काम को सोलह दिन में पूरा कर सकती हैं। तो बारह आदमी और आठ औरत उस काम को कितने दिन में पूरा कर सकती हैं? ठीक है, देखिए तीन आदमी किसी काम को सोलह दिन में पूरा कर सकते हैं और जबकि छह औरत उसी काम को सोलह दिन में कर सकती हैं। बात क्लियर है? तो आपको क्या बताना है, बारह आदमी और आठ औरत कितने दिन में करेंगी? तो आपको बताना क्या कि बारह आदमी और आठ औरत, और का मतलब जोड़ हो जाएगा ना, और का मतलब जोड़, या का मतलब, या का मतलब अलग अलग, यहाँ क्या और का मतलब जोड़ हो जाएगा। देखिए तो मैंने आपको कहा था कि आप एलसीएम ले लीजिए, जो आपका एलसीएम हो जाएगा वो टोटल वर्क हो जाएगा और वहां से मेल फीमेल दोनों की साथ के साथ एफिशिएंसी निकल जाएगी। तो सोलह छक्के छियानवे और सोलह तीन अड़तालीस, तो छियानवे अड़तालीस का एलसीएम कितना हो जाएगा? तो आप कहेंगे सर 96। तो यही आपका 96 टोटल वर्क है। 96 क्या टोटल वर्क।
यही आपका 96 क्या है, टोटल वर्क। और ये छियानवे ये भी है, छियानवे ये भी, क्योंकि एक ही काम है, तो कितना हो जाएगा सोलह तीन अड़तालीस, इसकी इफिशियंसी दो, इसकी इफिशियंसी एक। बारह आदमी और आठ औरत मिलके कितना करेंगे, तो बारह आदमी, एक आदमी करेगा दो काम, एक औरत करेगी एक काम, तो बारह दूना चौबीस और चौबीस और आठ कितना हो जाएगा बत्तीस, तो बत्तीस से कितने बार में सिंप्लीफाई होगा, तीन। इसका मतलब काम कितने दिन में समाप्त हो जाएगा, तीन दिन में। बात क्लियर, एक लाइन का सवाल है ये। चलिए चलिए फिर अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे रहा, आप देखिए, वीडियो को एक बार पॉज करिए और एक बार सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। छह आदमी और आठ औरत किसी काम को दस दिन में पूरा कर सकते हैं, यानी कि छह आदमी आठ औरत अगर रहे तो दस दिन में, जबकि छब्बीस आदमी और अड़तालीस औरत उसी काम को दो दिन में पूरा कर सकते हैं। तो पंद्रह आदमी और बीस औरत उस काम को कितने दिन में पूरा करेंगे? देखिए छह आदमी तथा आठ औरत, तो छह आदमी तथा आठ औरत कितने दिन में पूरा करेंगे इसको, दस दिन में। इसी काम को अगर करना हो तो छब्बीस आदमी और अड़तालीस औरत कितने दिन में करेंगे, दो दिन में। ये चीज आपको दिया है। तो आपसे पूछा क्या गया है, पूछा यह गया है कि पंद्रह आदमी और बीस औरत कितने दिन में करेंगे, तो मैंने मान लिया किस दिन में। ये चीज आपको लिखने की जरूरत नहीं है, ये तो मैंने बस आपको लिखा समझाने के लिए। देखिए अब आपको क्या निकालना पड़ेगा, ये भी टोटल वर्क है, ये भी टोटल वर्क है, दोनों होंगे बराबर। यहां से पुरुष और महिला के एक दिन का कार्य निकल जाएगा, यानी कि कार्य क्षमता। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। देखिए सॉल्व करने का तरीका क्या है, आप डिटेल नहीं जाएंगे, डिटेल नहीं जाएंगे, आपको डायरेक्ट कैसे करना है। देखिए आप इस दो से इसको पांच बार में सिंप्लीफाई कर लीजिए, तो पांच छक्के तीस मेल और ये कितना छब्बीस मेल, तो कितना मेल बचेगा, चार मेल। पांच छक्के तीस मेल और छब्बीस मेल, तो तीस में से छब्बीस जाएगा चार, क्लियर, बराबर होगा पांच बटे चालीस डब्ल्यू और ये अड़तालीस डब्ल्यू, तो अड़तालीस डब्ल्यू में से चालीस डब्ल्यू जाएगा तो कितना बचेगा एट डब्ल्यू। तो यहां से निकल जाएगा मेल और वोमेन, मेन और वोमेन की इफिशियंसी क्या निकल जाएगी टू इज टू वन. अब ये वैल्यू आप कहीं भी पुट कर दीजिए, आपका क्या निकल जाएगा टोटल वर्क। ये वैल्यू चाहे आप इसमें पुट करो और चाहे आप इसमें पुट करें, कहीं भी पुट कर देंगे आपका निकल जाएगा। तो दो की वैल्यू यहाँ पुट करेंगे तो कितना हो जाएगा छह गुणे दो प्लस वोमेन की कितनी एक, और ये कितने दिन तक होता है दस दिन तक, तो ये निकल जाएगा आपका टोटल वर्क। तो टोटल वर्क कितना हो जाएगा छह दूना बारह, आठ बीस, बीस दाम में दो सौ।
ये क्या है आपका टोटल वर्क। टी डब्ल्यू मतलब क्या होगा, टोटल वर्क। टी डब्ल्यू मतलब टोटल वर्क। अब कराना है इस काम को पंद्रह आदमी और बीस औरत से, तो पंद्रह आदमी करेंगे तो एक आदमी करेगा आपका दो काम और एक महिला करेगी एक काम, और एक्स दिन तक होगा, और ये काम कितना हो जाएगा दो सौ। यही तो बात है ना, ऐसे ही सॉल्व करेंगे, डिटेल में बता रहा हूं मैं। तो ये तीस और ये बीस पचास, ये कितना हो जाएगा तीस बीस पचास, तो एक्स के लिए सॉल्व करेंगे तो आंसर क्या आएगा चार दिन। आंसर क्या आ जाएगा चार दिन। बात क्लियर है ना, ठीक है। आप यहाँ डायरेक्ट भी कर सकते थे, ये वैल्यू इसके नीचे रखते आपका डायरेक्ट आंसर आ जाता, ठीक है ना। आप ऐसे भी कर सकते थे और ये वैल्यू डायरेक्ट इसके नीचे रखेंगे तो भी आंसर आ जाएगा। चलिए अगला सवाल है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बारह आदमी और अठारह औरतें किसी काम को दस दिन में पूरा कर सकती हैं, ठीक, जबकि तीन आदमी और अठारह औरतें उस काम को बारह दिन में कर सकते हैं। तो दो आदमी और तीन औरतें उस काम को कितने दिन में पूरा कर सकते हैं। एक बार वीडियो को आप लोग पॉज करिए और सॉल्व करने की कोशिश करिए, ठीक है। देखते हैं कितने लोग इसका आंसर दे पाते हैं, ठीक। चलिए बारह आदमी यानी कि बारह मेन और अठारह वोमेन कितने दिन में करेंगे इसको, दस दिन में, ऐसा सवाल में आपके दिया हुआ है। आगे दिया हुआ है तीन आदमी और अठारह औरतें, तीन आदमी प्लस अठारह औरतें यानी कि तीन मेन एंड अठारह वोमेन कितने दिन में करेंगी, तो ये दिया हुआ आपका बारह दिन। तो आपसे पूछा गया है कि दो आदमी और तीन औरतें, दो आदमी प्लस तीन औरतें कितने दिन में करेंगी, ऐसा आपसे सवाल में पूछा गया है। तो पहले आप क्या निकालेंगे, इफिशियंसी। भाई आपको क्या निकालना पड़ेगा, टोटल वर्क। कोई भी काम कितने दिन में कंप्लीट कर सकता है आप ये तभी बता पाएंगे जब आपके पास टोटल काम दिया हुआ हो, और टोटल काम दिया हुआ हो और आप एक दिन में कितना काम करते हैं। दो चीजें होनी चाहिए कि कुल काम करना कितना है और आप एक दिन में काम करते कितना है। तो यहां से इफिशियंसी निकल जाएगी, तो इफिशियंसी निकालिए। इसको पहले आप छोटा कर लीजिए, ये पांच बार में और ये छह बार में। यहां से आपको करना कैसे है, पांच से बारह में गुणा करेंगे तो बारह पच्चीस साठ मेन, और ये कितना हो जाएगा छह का अठारह मेन। तो साठ में से अठारह जाएगा तो कितना बचेगा बयालीस मेन। अठारह पच्चे नब्बे और अठारह छक्के एक सौ आठ, तो कितना बचेगा एक सौ आठ में से नब्बे जाएगा तो अठारह डब्ल्यू, ठीक है ना। देखिए अठारह पच्चे नब्बे और अठारह छक्के कितना हो जाएगा एक सौ आठ, तो एक सौ आठ में से नब्बे जाएगा तो अठारह डब्ल्यू। यहां से आप निकाल सकते हैं मेन और वोमेन की इफिशियंसी अठारह और बयालीस, तो छह तरीका अठारह और छह सते बयालीस, एक आदमी कितना काम करता है? तीन काम, और औरत कितना करती है? सात काम। ये वैल्यू आप उठा के चाहे यहाँ पुट कर दीजिए और चाहे आप यहाँ पुट कर दीजिए, आपका क्या निकल जाएगा? टोटल वर्क। तो उठा के पुट कर दीजिए, यहाँ रखेंगे तो ये हो जाएगा बारह गुणे तीन प्लस यहाँ रखेंगे तो अठारह गुणे सात, और ये कितने दिन में करते हैं? दस दिन में। तो ये आपका क्या टोटल वर्क, तो बारह तीन छत्तीस और अठारह सत्ते एक सौ छब्बीस, एक सौ छब्बीस हो जाएगा। और ये कितना दिन में करेंगे? दस दिन। तो टोटल वर्क क्या निकल जाएगा आपका? एक सौ बीस, तीस, एक सौ पचास, एक सौ बासठ, इसको जोड़ेंगे तो एक सौ बासठ गुणे दस, ये आपका क्या टोटल वर्क, ये आपका क्या निकाल दिया आपने? टोटल वर्क। इसी काम को कौन करेगा? दो आदमी और तीन औरतें। तो एक आदमी कितना करेगा बताइए? एक आदमी आपने निकाला कि तीन काम करेगा और एक औरत कितना करेंगी? सात काम। तो कितना काम हो जाएगा? तीन दूना छह और इक्कीस, इक्कीस और छह सत्ताईस काम डेली होगा, इक्कीस और छह सत्ताईस काम डेली होगा, और मैंने मान लिया कि एक्स दिन तक होगा। तो आप ये वैल्यू यहाँ पुट कर दीजिए, एक सौ बासठ गुणे दस, एक्स के लिए सॉल्व करेंगे तो ये वैल्यू कहाँ आ जाएगी? ये वैल्यू डायरेक्ट इसके नीचे रख देते हैं। तो 21 और 6 कितना हो जाएगा? 27। तो 9 से काटेंगे तीन बार में और 9 से काटेंगे 9 कम 9, सात बहत्तर, नौ अठी बहत्तर, तीन से कितनी बार में? छह बार में। तो आंसर क्या आ जाएगा आपका? सात दिन। आंसर कितना आ जाएगा? 60 डेज। क्लियर है ना? बात समझ में आ रहा है? मैं फिर से समझा रहा हूं, आप यहां से सॉल्व करेंगे तो मेन और वोमेन की इफिशियंसी यानी कि एक दिन में कितना काम करेंगे तो तीन और सात, यहां से आप ये वैल्यू आप इसमें पुट करें या इसमें पुट करें, टोटल वर्क इतना निकल जाएगा, ये टोटल वर्क है। अब ये काम दो आदमी और तीन महिला करेंगी तो कितने दिन में करेंगे? तो एक दिन में एक आदमी करता है तीन काम तो दो आदमी करेंगे छह काम, एक महिला करती है सात काम तो तीन महिला करेगी इक्कीस काम, तो इक्कीस और छह सत्ताईस। अब डेली काम होगा सत्ताईस, तो मैंने मान लिया कि डेली काम होगा सत्ताईस, एक्स दिन तक चलेगा तो इतना काम होगा। जब एक्स के लिए सॉल्व करेंगे तो सत्ताईस से डिवाइड करेंगे तो आंसर क्या आ जाएगा आपका? सिक्सटी, साठ। यानी ये काम कितने दिन में कंप्लीट होगा? तो साठ दिन में। चलिए फिर अगला सवाल लिया जाए। एक और सवाल करते हैं हम लोग। सवाल यह है कि बारह पुरुष और दस महिलाएं, हम इसके साथ साथ आपको कुछ ज्यादा क्वेश्चन कराएंगे ताकि आपकी साथ के साथ प्रैक्टिस भी होती रहे और आप एक प्रॉपर नोट्स बना लीजिए ताकि आपको फिर पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये वीडियो आपको फिर बार बार भी देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप अपने नोट्स से रिवाइज कर सकते हैं एक बार अगर आपने प्रॉपर नोट्स बना लिया है तो, ठीक है। क्योंकि देखिए वीडियो बार बार अगर आप देखेंगे तो टाइम भी ज्यादा वेस्ट होगा आपका, तो आप एक नोट्स बना लीजिए, उसका रिवाइज कर लीजिए। तो जब भी आप पढ़ते हो तो एक नोट्स प्रॉपर बनाइए, जो आप पढ़ते हो बिना लिखे नहीं समझ में आ सकता है। अगर आप सिर्फ वीडियो देखेंगे तो आज तो समझ में आएगा, कल वो भूल जाएगा। चलिए अगला सवाल हम लेते हैं कि बारह पुरुष और दस महिलाएं एक काम को चौदह दिन में पूरा कर सकते हैं, जबकि उनचास पुरुष और छप्पन महिलाएं उसी काम को तीन दिन में पूरा कर सकते हैं। तो बयालीस पुरुष और पैंतीस महिलाएं उसी काम को कितने दिन में पूरा करेंगी? ठीक है, देखिए बारह पुरुष और दस महिलाएं, बारह पुरुष है और 10 महिलाएं, यानी कि 12 मैन एंड 10 वोमेन कितने दिन में करेंगी इसको? 14 दिन में। और इसी काम को 49 पुरुष, 49 मेल और 56 महिलाएं कितने दिन में करेंगी बताइए? 3 दिन में। अब आपसे सवाल क्या पूछा गया है? सवाल ये पूछा गया है कि 42 पुरुष प्लस 35 महिलाएं उसी काम को कितने दिन में करेंगे, ऐसा आपसे पूछा गया। ये वाली चीज आपसे पूछी गई। सवाल दिया है कि 12 आदमी 10 औरत 14 दिन में कर सकते हैं, उसी काम को 49 पुरुष और 56 औरतें 3 दिन में कर सकती हैं, तो उसी काम को 42 पुरुष और 35 महिलाएं कितने दिन में पूरा करेंगी? तो आपको टोटल वर्क और इफिशियंसी निकालनी पड़ेगी। तो पहले आप इफिशियंसी निकाल दीजिए, तो कैलकुलेट करेंगे आप। अब देखिए दो तरीके हो सकते हैं अगर आप समझना चाहें। एक तो डायरेक्ट तरीका होगा कि भाई आप गुणा भाग कर लीजिए, घटा लीजिए। एक अगर आप स्मार्ट वर्क करना चाहें तो आप इसमें से 7 कॉमन ले सकते हैं। 7 क्या कर सकते हैं, कॉमन ले सकते हैं और इस 14 को काट सकते हैं। देखिए थोड़ा सा कैलकुलेशन आसान हो जाएगा, तो मैं आपको समझाता हूं। देखिए 7 से 7 बार में कटेगा, 7 से 8 बार में कटेगा, और 7 से कितनी बार में कटेगा, ये 2 बार में कटेगा। थोड़ा सा मैंने आसान बना लिया, बाकी आप डिटेल में भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप डिटेल करना चाहें तो भी कर सकते हैं। देखिए अब ये कितना हो जाएगा, 12 मेन गुणे 2 24 मेन, और ये कितना हो जाएगा 21, तो 24 21 का डिफरेंस 3 मेन। ये कितना हो जाएगा 20 ओमेन, और ये कितना हो जाएगा 24, तो इसका आ जाएगा 4। तो यहां से मेन और ओमेन की इफिशियंसी कितनी आ गई, 4 एंड 3। अब मेल और फीमेल यानी कि मेन और ओमेन, पुरुष और महिला की इफिशियंसी निकल गई, तो आप जहां भी पुट कर देंगे, चाहे आप यहां पुट करें और चाहे आप यहां पुट करें, टोटल वर्क निकल जाएगा। तो टोटल वर्क कैसे निकलेगा, एम की वैल्यू रखेंगे 4, तो कितना हो जाएगा 12 गुणे 4 प्लस डब्ल्यू की जगह क्या रखेंगे 3, तो 10 गुणे 3, और ये कितने दिन तक चलता है, तो 14 दिन तक। तो ये कितना हो जाएगा 12 चौको 48 और प्लस 30, और ये कितने दिन तक चलता है, 14 दिन तक। तो यहां सॉल्व कर लीजिए, 48 30 कितना हो जाएगा 78, और कितना चलता है 14 दिन तक। ये टोटल वर्क, और इसी काम को अब ये लोग करेंगे। तो मेन का कितना निकाला आपने, 4, 4 रख दीजिए यहां, प्लस 35। आप यहां से भी कॉमन लेके काट सकते थे, यहां भी देखिए कॉमन आप ले सकते थे कि आप यहां से 7 कॉमन ले लें, तो 7 कॉमन ले लेंगे तो क्या बचेगा 6, और यहां क्या बचेगा 5।
अठहत्तर और सात से कितने बार में कट जाएगा, ये दो बार में। हमने यहां से सात बाहर ले लिया, सात काट दिया। अब मेन की जगह हम क्या पुट करेंगे, चार, तो ये हो जाएगा चौबीस। वोमेन की जगह हम क्या पुट करेंगे, तीन, तो ये हो जाएगा पंद्रह। छह चौको चौबीस, पांच दिया पंद्रह, एक दिन में करेंगे। अठहत्तर गुणे दो, तो चौबीस पांच उनतीस दस उनतालीस, एक्स के लिए सॉल्व करेंगे तो अठहत्तर गुणे दो डिवाइड बाई थर्टी नाइन, उनतालीस से कितने बार में जाएगा, दो बार में। आंसर क्या आएगा, चार दिन। बात समझ में आ रहा है, आप समझ पाए? देख लीजिए, इसको आपने थोड़ा सा शॉर्ट बनाया है कि इसमें से सात कॉमन ले लिया, कट गया। फिर मेल और ओमेल की, मेन और ओमेन की इफिशियंसी आ गई, फिर आपने ये टोटल वर्क निकाल लिया। अब इस टोटल वर्क को ये लोग करेंगे, बयालीस पुरुष और पैंतीस महिला एक्स दिन में करेंगे। अब आप ये भी कर सकते थे, देखिए वैसे आप डायरेक्ट तो कर ही सकते हैं कि भाई मेन की चार रख दीजिए, ओमेन की तीन रख दीजिए, तो भी सॉल्व होगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हमने क्या किया कि यहाँ से सात कॉमन ले लिया, सात यहाँ से कॉमन ले लिया और सात से दो बार में हमने काट दिया। तो क्या ये यही इक्वेशन ये बन जाएगा कि छह मैन पांच वोमेन एक्स दिन में करेंगे अगर काम इतना हो। एम और डब्ल्यू की जगह ये वैल्यू आप रख दीजिए, एक्स के लिए सॉल्व कर लीजिए, आंसर आपका क्या आ जाएगा, चार दिन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि चार पुरुष और पांच महिलाएं एक काम को पंद्रह दिन में पूरा कर सकते हैं। यानी कि चार पुरुष पांच महिलाएं कितने दिन में, पंद्रह दिन में, और नौ पुरुष और छह महिलाएं इसे दस दिन में कर सकते हैं। सात दिनों में इस काम को पूरा करने के लिए चार पुरुषों के साथ कितनी महिलाएं चाहिए? देखिए सवाल दिया है कि भाई चार पुरुष और पांच महिलाएं, चार पुरुष और पांच महिलाएं कितने दिन में कर सकते हैं इसको, पंद्रह दिन में। इसी काम को नौ पुरुष, नाइन मेन और सिक्स वोमेन कितने दिन में कर सकते हैं, तो दस दिन में। सवाल दिया हुआ है कि अगर इस काम को सात दिन में पूरा करना हो, अगर इस काम को सात दिन में पूरा करना हो तो चार पुरुषों के साथ कितनी महिलाएं काम पे लगानी पड़ेंगी कि ये काम सात दिन में हो जाए। तो पहले तो टोटल वर्क निकालना पड़ेगा ना, तो टोटल वर्क आप निकाल लीजिए। पांच से ये सिंप्लीफाई हो रहा है तो सिंप्लीफाई कर लीजिए। पांच से कितने बार में, तीन बार में, और पांच से ये दो बार में। बात ठीक है। यहां से करेंगे तो चार तिया बारह और नौ दूना अट्ठारह, तो कितना आ जाएगा, सिक्स मैन। ये क्या हो जाएगा, पांच तिया पंद्रह और ये कितना हो जाएगा, बारह, तो पंद्रह और बारह का डिफरेंस थ्री डब्ल्यू। तो एम और डब्ल्यू का रेशियो क्या मिलेगा, वन इस टू टू मिलेगा कि नहीं? बिल्कुल ठीक है बात। यहां से आप टोटल वर्क निकाल सकते हैं। टोटल वर्क तो ये वैल्यू यहाँ पुट कर दीजिए, चाहे यहाँ पुट कर दीजिए। तो यहाँ रखेंगे तो ये चार और यहाँ रखेंगे तो पांच दूना दस, तो दस और चार नहीं आपको समझ में आ रहा तो देखिए चार गुणे एक प्लस पांच गुणे दो, और ये कितने दिन तक, पंद्रह दिन तक, तो कितना होगा बताइए, चार और पांच दूना दस, तो दस और चार चौदह, चौदह गुणे पंद्रह कितना हो जाएगा, चौदह गुणे पंद्रह कितना हो जाएगा, चौदह गुणे पंद्रह, तो कितना हो जाएगा दो सौ दस। यानी कुल कार्य कितना है दो सौ दस, चौदह गुणे पंद्रह कितना हो जाएगा दो सौ दस। अब इसी का साम क्वेश्चन को यह दिया है कि सात दिन में अगर इसको पूरा करना हो, अगर सात दिन में पूरा करना हो तो चार पुरुष के साथ कितनी महिलाएं लगानी पड़ेंगी। तो मैंने मान लिया कि एक्स महिलाएं लगानी पड़ेंगी और इस काम को सात दिन में हो जाएगा। अरे यही बात है, कुछ और है। चार पुरुष के साथ मैंने मान लिया कि एक्स महिलाओं को लगाना पड़ेगा और ये दोनों मिलकर काम सात दिन में इसको कंप्लीट कर देंगे। तो सात से सिंप्लीफाई करेंगे तो कितने बार में, तीस बार में। एक मेल की इफिशियंसी कितना, एक, तो ये हो जाएगा चार गुणे एक। अगर ये ओमेन है तो इसकी इफिशियंसी कितना है टू, तो इसमें कितना गुणा हो जाएगा टू का, और ये हो जाएगा तीस। तो टू एक्स बराबर क्या हो जाएगा छब्बीस, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा तेरह, एक्स बराबर क्या हो जाएगा तेरह। इसका मतलब कि तेरह महिलाओं को काम पे लगाना पड़ेगा। बात समझ में आ रहा है? देखिए हमने मेल और ओमेन, मेन और ओमेन की इफिशियंसी निकाल दी, फिर यहां से हमने निकाल दिया टोटल वर्क। टोटल वर्क कितना हो जाएगा दो सौ दस। चार पुरुष के साथ हमने कह दिया कि भाई एक्स ओमेन लगाना पड़ेगा, एक्स ओमेन, और ये दोनों मिलके काम कितने दिन में करेंगे, सात दिन में। टोटल काम करना कितना है दो सौ दस, तो सात से इसको काटेंगे तीस बार में। आदमी करता एक काम तो चार गुणे एक, औरत करती है दो काम तो एक्स गुणे दो। अगर एक औरत दो काम करती है तो एक्स औरत कितना काम करेगी टू एक्स। भाई अगर एक औरत दो काम तो दो औरत चार काम, तीन औरत छह काम, एक्स औरत एक्स गुणे टू काम तो एक्स गुणे टू काम, तो ये चार उधर जाएगा तो छब्बीस, टू एक्स, एक्स के लिए सॉल्व करेंगे तो दो से भाग देंगे तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी तेरह। इसका मतलब कि काम पे तेरह महिलाओं को लगाना पड़ेगा चार पुरुषों के साथ, तभी वो काम सात दिन में समाप्त हो पाएगा। ठीक है, चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखिए ये अलग टाइप है आपका क्वेश्चन, जहां मेन, वोमेन और चाइल्ड यानी कि बच्चे तीनों काम करेंगे। पुरुष, महिला और बच्चे जब तीनों एक साथ काम करेंगे तो काम तो कैसे सवाल पूछा जाएगा। देखिए सवाल मैं ले रहा हूं इसमें से, देखिए दिया कि दो आदमी किसी काम को तीन दिन में पूरा कर सकते हैं, जबकि तीन महिलाएं उस काम को चार दिन में कर सकती हैं, और जबकि चार बच्चे उस काम को छह दिन में पूरा कर सकते हैं। तो एक आदमी और दो बच्चे उस काम को करने के लिए कितना दिन लेंगे। देखिए दो आदमी किसी काम को तीन दिन में, अगर दो आदमी करें तो कितना दिन लगेगा, तीन दिन। ये बात क्लियर है ना।
और अगर तीन दिन में पूरा करते हैं और तीन महिलाएं उस काम को चार दिन में, अगर यही तीन महिलाएं लगाया जाए तो वो काम चार दिन में पूरा होगा। और अगर वही काम चार लड़के लगाया जाए, चार बी मतलब बॉयज, तो कितना लगेगा? छह दिन। तो एक आदमी और दो बच्चे, एक आदमी और दो बच्चे उस काम को कितना दिन में करेंगे? ध्यान दीजिए, सवाल यह है कि दो आदमी अगर लगाए जाएंगे तो तीन दिन में हो जाएगा काम, तीन औरत लगाई जाएगा तो चार दिन में काम समाप्त हो जाएगा, और अगर चार बच्चों को लगाया जाएगा तो काम छह दिन में होगा। तो आपको पहली बात तो टोटल वर्क निकालना पड़ेगा। टोटल वर्क कैसे निकालेंगे? जब इफिशियंसी निकलेगा। तो हमने आपको एक तरीका सिखाया था कि जब भी ऐसा इक्वेशन आए तो तुरंत आप एलसीएम ले लीजिए। तो एलसीएम आप क्या लेंगे? तो आप कहेंगे सर ये हो जाएगा चौबीस, बारह और छह, इसका एलसीएम कितना हो जाएगा? चौबीस, बारह और छह का एलसीएम कितना हो जाएगा? चौबीस। इसका मतलब जो आपका एलसीएम है वही तो टोटल वर्क है। हमने आपको बताया था कि जो एलसीएम है वही क्या है? Total work. ये बात क्लियर, कोई डाउट तो नहीं है? अच्छा, अगर ये भी 24 काम है, क्योंकि तो 24 टोटल काम है, तो ये भी 24 होगा, ये भी 24 होगा, ये भी 24 होगा। इसका मतलब ये हुआ कि तब मेल की इफिशियंसी 4 लेनी पड़ेगी, तभी तो ऐसा होगा ना, क्योंकि एक आदमी 4 काम करेगा तो दो आदमी 8 काम करेंगे तो 3 दिन में 24 होगा, तभी तो होगा। फिर ओमेन की इफिशियंसी क्या लेनी पड़ेगी? 2 लेनी पड़ेगी कि भाई एक औरत 2 काम करेगी तो 3 औरत 6 काम करेंगी तो 4 दिन में 24 काम होगा। बॉयज की इफिशियंसी 1 लेनी पड़ेगी, क्योंकि एक लड़का एक काम करेगा तो 4 लड़के 4 काम करेंगे तो 6 दिन में 24 काम होगा। यानी मेन की इफिशियंसी 4 है, वोमेन की कितनी है? 2 है, और बॉयज की कितनी है? 1 है। मतलब कुल मिला के ऐसा हमें सोचना है कि एम की क्या वैल्यू लें जो 24 हो जाए, डब्ल्यू की क्या वैल्यू लें जो 24 हो जाए, बी की क्या वैल्यू लें जो 24 हो जाए। तो इसका मतलब एम की वैल्यू 4 लेनी पड़ेगी तो 24 हो जाएगा, क्योंकि देखिए 3 दूना 6 हो ही रखा है, 6 चौको 24, 4 3 12 हो ही रखा है, इसकी वैल्यू 2 रख देंगे तो 24। यहां तो 6 चौको 24 ऑलरेडी है, इसका मतलब बी की वैल्यू सिर्फ एक ही संभव है, 1 लेना पड़ेगा। काम को अब कौन करेगा? एक पुरुष और दो बच्चे। तो एक पुरुष कितना करता है? तो एक पुरुष करता है आपका 4 काम, और एक बच्चा कितना करता है? एक काम। तो देखिए आप रखेंगे एक पुरुष कितना करेगा तो 4 काम, और एक बच्चा कितना करता है? बच्चा करता है आपका एक काम। तो कितना काम हो जाएगा? टोटल होगा 6 काम। तो इसको 6 से भाग दे देंगे तो काम कितने दिन में कंप्लीट हो जाएगा? 4 दिन में। काम कितने दिन में समाप्त हो जाएगा? 4 दिन में। ठीक, चलें फिर आगे बढ़ा जाए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, इसी टाइप का एक और सवाल लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आपको दिख रहा है, आप लोग एक बार वहां से नोट करिए और वीडियो को पॉज करके सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। दिया है कि दो आदमी किसी काम को 3 दिन में पूरा कर सकते हैं, जबकि 3 औरत उस काम को चार दिन में पूरा कर सकते हैं, जबकि चार बच्चे उस काम को छह दिन में पूरा कर सकते हैं। तो एक आदमी, एक औरत तथा दो बच्चे उस काम को कितने दिन में पूरा कर पाएंगे? देखिए दो आदमी कितने दिन में? तीन दिन में। अगर दो आदमी करते हैं तो कितने दिन में? तीन दिन में। और जबकि तीन औरतें उसको कितने दिन में? चार दिन में। और इसी काम को चार बच्चे छह दिन में, फोर बॉयज कितने दिन में? छह दिन में। तो हमने क्या बोला था आपसे कि आप टोटल एलसीएम ले लीजिए, वो आपका टोटल वर्क हो जाएगा। तो ये हो जाएगा छह चौको चौबीस, चार तिया बारह और तीन दूना छह, तो छह बारह चौबीस का एलसीएम कितना हो जाएगा? चौबीस। सबसे बड़ी संख्या होती है चौबीस। तो जो ये चौबीस आप लेंगे यही आपका क्या निकल जाएगा? टोटल वर्क। क्या निकल जाएगा? कुल कार्य, टोटल वर्क। और यहां से आप साथ के साथ मेन, वोमेन और बॉयज की इफिशियंसी भी निकाल सकते हैं कि भाई ये भी 24 कब होगा, ये 24 कब होगा और ये 24 कब होगा। ये 24 तब होगा जब तीन दूना छह, छह चौको चौबीस रखना पड़ेगा, चार तिया बारह इसकी वैल्यू दो रखनी पड़ेगी, छह चौको चौबीस इसकी वैल्यू एक रखनी पड़ेगी। इसका मतलब आदमी करता है चार काम, महिला करती है दो काम और बच्चे करते हैं एक काम, यानी एक बच्चा एक काम, एक औरत दो काम, एक पुरुष चार काम। तो इसी सवाल को पूछा गया है कि एक आदमी, एक औरत और दो बच्चे उसको कितने दिन में करेंगे, यानी कि एक आदमी प्लस एक औरत और प्लस दो बच्चे कितने दिन में करेंगे। तो एक आदमी करेगा चार काम, एक औरत करेंगी दो काम और दो बच्चे भी करेंगे दो काम, क्योंकि एक बच्चा एक काम तो दो बच्चे दो काम। तो एक दिन में टोटल कितना काम होगा? चार दो छह दो आठ। एक दिन में कितना काम होगा? चार दो छह दो आठ। करना कितना? चौबीस, और एक दिन में होने लगा है आठ काम। तो इससे बात पता चली कि काम को तीन दिन में कंप्लीट किया जा सकता है। कोई डाउट तो नहीं है? ठीक है, चलिए एक और सवाल लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक आदमी, एक औरत या एक लड़का किसी काम को 20 दिन, 30 दिन या 60 दिन में कर सकता है। यानी अगर आदमी करेगा तो उसको 20 दिन लगेंगे एक आदमी को, एक औरत करेगी तो उसको 30 दिन लगेंगे और एक बच्चा अगर उस काम को करेगा तो उसको 60 दिन लगेगा। तो सवाल पूछा गया कितने लड़कों की सहायता से दो आदमी आठ औरतें उस काम को दो दिन में समाप्त कर लेंगे। देखिए एक आदमी करे तो कितना दिन लगेगा? 20 दिन। यानी कि अगर मेन करता है तो उसको कितना दिन लगेगा? 20 दिन। वोमेन करती है तो उसे कितना दिन लगेगा? 30 दिन। और बच्चा करता है तो उसे कितना दिन लगेगा? तो 60 दिन। ऐसा आपके सवाल में दिया गया है। और आपसे पूछा गया है कि दो आदमी और आठ औरतें, दो आदमी और आठ औरतें कितने बच्चों की सहायता से, तो मैंने मान लिया कि एक्स बच्चों की सहायता से कितने दिन में काम कंप्लीट करना है भाई?
दो दिन में। देखिए सवाल ये दिया हुआ है, ये गिवन है कि एक आदमी करेगा तो वो काम 20 दिन में समाप्त हो सकता है, एक औरत डब्ल्यू मतलब ओमेन, ओमेन करेगी तो 30 दिन में हो सकता है, और अगर बच्चा करेगा तो 60 दिन में काम को कंप्लीट किया जा सकता है। तो मैंने आपको फिर से वही समझा रहा हूं कि आप एलसीएम ले लीजिए तो 20 30 60 का एलसीएम कितना 60 होगा, क्योंकि 60 के ही तो ये 30 और 20 फैक्टर है। तो इसका मतलब टोटल काम कितना निकल गया 60, टोटल काम कितना निकल गया 60। अरे कोई डाउट तो नहीं है। तो अगर बताइए 60 कब होगा, जब इसकी इफिशियंसी 3 लेंगे, इसकी इफिशियंसी 2 लेंगे, इसकी इफिशियंसी 1 लेंगे, यही तो बात है। 20 तिया 60, 30 दूना 60 और 60 एक कम 60। अब इसी काम को 2 पुरुष 8 महिला और कितने बच्चों की सहायता से काम को 2 दिन में कंप्लीट किया जा सकता है, यही तो पूछा गया ना आपसे। तो यार आप बताइए हमें कि आदमी की इफिशियंसी तो आपने निकाल ली, तो 2 आदमी, एक आदमी करेगा 3 काम, तो 2 आदमी कितना करेंगे, 3 दूना 6। एक औरत करती है 2 काम, तो 8 औरत कितना करेंगे 16। और एक बच्चा करता है एक्स काम, सॉरी एक बच्चा करता है एक काम, तो एक्स बच्चा कितना करेगा एक्स काम, क्योंकि एक्स गुणे एक होगा तो कोई फर्क तो पड़ना नहीं है। 2 से करेंगे तो कितना हो जाएगा 60, ये 2 से सिंप्लीफाई करेंगे तो 30, 16 6 कितना हो जाएगा 22, ये पलट के उधर जाएगा तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी 30 माइनस का 22, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी। इसका मतलब कि 8 बच्चे की जरूरत रहेगी, यानी अगर उस काम को कंप्लीट करना है कितने दिन में, 2 दिन में, तो कितने बच्चे चाहिए 8 बच्चे, एक बच्चे चाहिए और एक बच्चा करता है एक ही काम, तो चाहे आप एक से गुणा करें या चाहे आप गुणा ना करें कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो हमें उम्मीद है कि आप ये बात समझ पाए होंगे, ठीक है। चलिए, यानी 2 पुरुष 8 महिला 8 बच्चों की सहायता से इस काम को 2 दिन में कंप्लीट कर सकते हैं। अगला सवाल लेते हैं। देखिए इस टाइप का भी क्वेश्चन आपका पूछा गया है एक बार एग्जाम में, तो मैं 2 क्वेश्चन करा दे रहा हूं ताकि आपका कॉन्सेप्ट वहां से क्लियर हो जाए, ठीक है। चलिए, दिया गया क्वेश्चन में कि राहुल एक नौकर इस शर्त पर रखता है कि 10 दिन काम करने के बाद उसको 200 रुपया और एक उपहार देगा। यानी जब नौकर 10 दिन काम करेगा तो उसको 200 रुपए मिलेंगे और उसके साथ साथ एक उसको गिफ्ट भी मिलेगा। लेकिन नौकर 5 दिन के बाद काम छोड़ देता है और उसे 20 रुपया और एक उपहार मिलता है। तो जो राहुल है उसको क्या देता है, 20 रुपए और एक गिफ्ट देता है। तो पूछा गया है उपहार की प्राइस क्या होगी, यानी कीमत क्या थी उपहार की। तो देखिए ध्यान दीजिए, मैंने आपको कहा है कि रेशियो कॉन्सेप्ट आप इसको रेशियो में फॉर्मेट कर सकते हैं। जैसे कि भाई 10 दिन काम करने के लिए क्या देता है, 200 रुपये एक उपहार। तो मैंने मान लिया कि जो उपहार है, गिफ्ट है, वो कितने का है, एक्स रुपए का। मैंने ऐसा मान लिया कि भाई गिफ्ट कितने का, एक्स रुपए का।
तो दो सौ रुपए मिलते और प्लस एक गिफ्ट मिलता जो एक्स रुपए का होता। भाई दो सौ रुपए मिलते और एक गिफ्ट मिलता जो एक्स रुपए का होता, कितने दिन के लिए? तो दस दिन के लिए। लेकिन वो काम पांच दिन ही किया तो उसको कितना मिला? बीस रुपए और एक गिफ्ट। तो गिफ्ट का कीमत तो वही रहेगा जो है, और ये कितने दिन के लिए? पांच दिन के लिए। तो ये दोनों का अनुपात बराबर होगा। भाई ये बीस दिन, ये दस दिन का पैसा दस दिन का काम, ये पांच दिन का पैसा पांच दिन का काम, तो दोनों का रेशियो कैसा होगा? बराबर। आप यहां से सॉल्व कर सकते हैं, कितने बार में? दो बार में। यहां से सॉल्व करेंगे तो दो सौ प्लस का x बराबर हो जाएगा चालीस और टू एक्स। तो ये चालीस इधर आएगा, कितना हो जाएगा? एक सौ साठ। तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी? एक सौ साठ। इसका मतलब जो गिफ्ट था वो कितने रुपए का था, जो उपहार था वो कितने रुपए का था? एक सौ साठ रुपए का था। ठीक है, चलिए एक और सवाल लेते हैं ताकि आप समझ पाए। उस सवाल का आंसर आप लोग बताएंगे हमें सॉल्व करके। एक बार आप लोग वीडियो पॉज करिए जरूर और उसको आंसर बताइए हमें। एक सवाल हमने और ऐसा ही लिया है। देखिए सवाल ये है कि राम एक नौकर इस शर्त पर रखता है कि 30 दिन काम करने के बाद उसको एक हजार रुपए और एक गिफ्ट देगा। यानी 30 दिन काम करने के लिए क्या देगा? एक हजार रुपए और एक गिफ्ट। लेकिन नौकर 10 दिन के बाद काम छोड़ देता है और उसके बदले उसको तीन सौ रुपए और एक गिफ्ट दिया जाता है। तो गिफ्ट की कीमत क्या थी? तो फिर वही सेम सवाल है। गिफ्ट आप मान लीजिए कि गिफ्ट कितने का था? एक्स रुपए का। तो उसको एक हजार रुपए प्लस एक गिफ्ट मिलता कब भाई? जब वो काम तीस दिन करता। तो तीस दिन का ये पैसा हो जाएगा, है कि नहीं है? बात को ध्यान से समझिए। एक हजार रुपए प्लस गिफ्ट की कीमत इतने रुपए, तो इतने रुपए मिलते तीस दिन काम करने के लिए, लेकिन उसको मिला कितना? तीन सौ रुपए प्लस एक गिफ्ट जो एक्स रुपए का था, कितने दिन के लिए? दस दिन के लिए। इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए तो हो जाएगा एक हजार प्लस का एक्स, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे आप लोग तो मिलेगा नौ सौ प्लस का तीन एक्स। ये इधर आएगा, एक्स उधर जाएगा तो सौ मिल जाएगा बराबर टू एक्स। तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी? पचास रुपए। एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी? पचास रुपए। तो गिफ्ट कितने का था? पचास रुपए का। कोई डाउट तो नहीं है? नहीं। ऐसे सवाल अब आप लोग अब कर पाएंगे। चलिए मैं कुछ और क्वेश्चन ले आऊं, दो क्वेश्चन जो भी अलग टाइप के सवाल हैं जो आपके एग्जाम में पूछे गए हैं, कई बार पूछे गए, तो दो क्वेश्चन में वो भी कराने की कोशिश करता हूं ताकि आपको चीजें, मैंने कहा कि कोई भी टाइप, कोई भी ऐसा नहीं होगा कि कोई भी टाइप छूट जाए और आपके एग्जाम में वो आए, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। जितने भी टाइप पॉसिबल हो सकते हैं उन सारे टाइप को कराने की मैं कोशिश करूंगा ताकि एक भी टाइप आपका मिस नहीं होना चाहिए, ताकि ऐसा ना हो कि आप कह दें कि सर आपने ये पढ़ाया नहीं है। जरूर आपको मिलेगा, आपके पेपर में कोई भी अगर सवाल आता है तो वो इस वीडियो में आपको जरूर मिलेगा। ठीक है, चलिए अगला सवाल लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 50 आदमी किसी काम को 40 दिन में पूरा कर सकते हैं, यदि हर 10 दिन में 5 आदमी काम छोड़ देते हैं तो काम कितने दिन में पूरा होगा? यानी अगर 50 आदमी किसी काम को 40 दिन में कर सकते हैं, लेकिन क्या हुआ कि हर 10 दिन के बाद 5 आदमी छोड़ देते हैं, यानी हर 10 दिन के बाद 5 आदमी छोड़ देते हैं, तो काम कितने दिन में कंप्लीट होगा? देखिए 50 आदमी अगर किसी काम को 40 दिन में कर सकते हैं, तो मैंने मान लिया कि भाई एक आदमी एक काम करेगा, मान लीजिए एक आदमी एक पेज लिखेगा, एक आदमी कितना लिखेगा, एक पेज लिखेगा या एक काम करेगा, तो 50 आदमी कितना काम करेंगे, 50 काम करेंगे। अरे बताइए, एक आदमी अगर एक काम करे तो 50 आदमी 50 काम करेंगे कोई भी काम, और अगर वो कंटिन्यू 40 दिन तक करें तो मैं ये कह सकता हूं कि टोटल काम 2000 था। कोई डाउट है इसमें? एक आदमी अगर एक काम करता हो, कुछ भी करता हो, मान लीजिए एक पेज लिखता हो, तो 50 आदमी 50 पेज लिख देंगे और कंटिन्यू लिखते हैं 40 दिन तक, तो इसका मतलब कि 2000 पेज लिख देंगे। इसी काम को कितने दिन में समाप्त किया जा सकता है यदि हर 10 दिन के बाद 5 आदमी छोड़ दें? यानी पहले काम शुरुआत किया 50 आदमियों ने, फिर ये 10 दिन तक किए, उसके बाद 10 दिन करने के बाद 5 आदमी छोड़ दिए, तो अब कितने आदमी बचे, 45 आदमी। फिर ये करेंगे कितने दिन तक, 10 दिन तक। फिर 10 दिन जैसे बीता फिर 5 आदमी छोड़ दिए, अब कितने बच गए, 40। ये करेंगे फिर अगले 10 दिन तक, जैसे 10 दिन बीता फिर 5 आदमी छोड़ दिए, तो अब कितना बचेगा, 35। फिर ये 10 दिन तक करेंगे, जैसे 10 दिन बीता फिर ये छोड़ दिए 5 आदमी, तो अब कितने बचेंगे, 30। तो आपको ऐसे कैलकुलेट करना है और जब तक कि 2000 पूरा ना हो जाए, तो कितना हो जाएगा, यहां होगा 500 काम, पहले 10 दिन में कितना काम होगा 500, अगले वाले 10 दिन में होगा सिर्फ 450, अगले 10 दिन में कितना होगा सिर्फ 400, अगले 10 दिन में कितना होगा 350, अगले 10 दिन में कितना हो जाएगा 300। अब इसको एक बार आप जोड़ लीजिए कि अगर ये होता है 2000 तो ठीक है, नहीं तो एक स्टेप और आगे बढ़ना पड़ेगा। तो कितना हो जाएगा, 5 4 9 4 13 3 16, ये हो जाएगा 17 3 20, हो तो गया, हो गया ना। तो कितने दिन हो गया, 10 20 30 40 50। आपने क्या देखा, इन सबको जोड़ेंगे तो कितना आएगा 2000। अगर ये 2000 नहीं होता तो एक स्टेप और आगे लिखते, और अगर ज्यादा हो जाता तो कम कर देते। अब हमने क्या देखा कि यहाँ 2000 काम कंप्लीट कर लिया गया, इन सबको जोड़ेंगे तो आपको 2000 मिलेगा। दिन कितने लगे, 10 दिन, 20 30 40 50। 50 आदमी ने 10 दिन किया, ये 10 दिन, ये 10 दिन, ये 10, ये 10, ये 10, तो काम कितने दिन में समाप्त हुआ है, 50 दिन। बात आपको समझ में आ गया, ठीक है। चलिए एक और सवाल लेते हैं, एक और क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए दिया हुआ है कि 60 आदमी किसी काम को 30 दिन में पूरा कर सकते हैं। अगला सवाल है, 60 आदमी किसी काम को 30 दिन में पूरा कर सकते हैं, यदि हर 10 दिन में 5 आदमी काम छोड़कर चले जाएं तो काम कितने दिन में पूरा होगा। फिर वही सवाल सेम है कि भाई एक आदमी अगर एक पेज लिखेगा तो 60 आदमी लिख देंगे 60 पेज। इतनी सी बात में किसी को डाउट है? नहीं है। एक आदमी एक पेज तो 60 आदमी 60 पेज, यानी एक दिन में 60 पेज लिखा जा रहा है। और अगर कंटिन्यू 30 दिन तक लिखा जाएगा तो इसका मतलब कि 1800 पेज लिख दिया गया है और यही टोटल वर्क हो जाएगा। 1800 पेज लिख दिया गया टोटल 30 दिन में और यही टोटल वर्क हो जाएगा। अब क्या हुआ कि काम कितने दिन में कंप्लीट होगा अगर हर 10 दिन के बाद 5 आदमी छोड़ देंगे, तो भाई पहले 60 आदमी 10 दिन तक काम किए है कि नहीं है, उसके बाद 10 दिन जैसे बीता 5 आदमी छोड़ दिए, तो कितने बचे अब अगले 10 दिन के लिए सिर्फ 55 आदमी ही काम करेंगे। और फिर जैसे 10 दिन बीता फिर अब 5 आदमी छोड़ दिए तो ये 50 आदमी अब अगले 10 दिन तक करेंगे, फिर आगे 45 आदमी अगले 10 दिन तक के लिए करेंगे, फिर 10 दिन जैसे बीता 5 आदमी छोड़ दिए तो अब कितने आदमी बचेंगे 40, ये अगले 10 दिन तक करेंगे। और इसको जोड़ते आएंगे जब तक कि 1800 ना हो जाती है। कितना हो जाएगा 600 काम यहां हो जाएगा, यहां हो जाएगा आपका 550 काम, यहां आपका हो जाएगा 500 काम, यहां कितना हो जाएगा 450 और यहां कितना हो जाएगा 400। तो एक बार जोड़ते हैं कि 1800 से ज्यादा हो रहा है कि कम, तो हमने क्या देखा 6 5 11 5 16 6, ये तो बहुत ज्यादा हो गया, ये ज्यादा हो गया, इसका मतलब हमको कम लेना पड़ेगा। देखिए ध्यान दीजिए, हमको कम लेना पड़ेगा। कितना लेना पड़ेगा 6 5 11 11 5 16, 1650। कितना काम हो गया 1650। ध्यान दीजिएगा 1650 काम कितने दिन में हो गया 30 दिन में। अब करना कितना है आपको 150 काम। अब कितने आदमी लगेंगे 45 आदमी, क्योंकि ये 50 आदमी, ध्यान दीजिए 50 आदमी 10 दिन तक काम किए तो 500 काम किए, अब 5 आदमी फिर छोड़ दिए होंगे तो 45 आदमी मैंने मान लिया कि एक्स दिन में कितना काम करेंगे 150। ये बात क्लियर है कि नहीं है? अब हमने क्या मान लिया कि भाई अगर 45 गुणे 10 आप लेंगे, देखिए मैं फिर से समझा रहा हूं, अगर आप 45 गुणे 10 लेंगे कि ये 45 आदमी अगले 10 दिन तक करेंगे तो ये हो जाएगा 450 काम, जबकि आपको कराना है सिर्फ 150 काम, क्योंकि काम था टोटल 1800 और 1650 काम हो चुका है, इसका मतलब काम आपको सिर्फ 150 कराना है। यानी 45 आदमी मैंने मान लिया कि एक्स दिन में 150 काम को कर देंगे जो बचा हुआ काम है, क्योंकि टोटल 1800 काम है जिसमें से 1650 हो चुके हैं तो बचा है 150 काम। तो एक्स के लिए सॉल्व करेंगे तो बताइए पाँच से कितने बार में? नौ बार में। पाँच से कितने बार में? तीस बार में। तीन से कितने बार में? दस बार में। और तीन से कितने बार में? तीन बार में। यानी कि three is to one by three, यानी कि ये पैंतालीस आदमी तीन सही एक बटा तीन दिन में डेढ़ सौ काम को कर देंगे। और तीस दिन तो हो चुका है पहले, दस बीस तीस दिन पहले हो चुका है, और तीन सही एक बटा तीन दिन और काम करना पड़ेगा। इसका मतलब कुल कार्य आपका समाप्त हो जाएगा। मैं यहां लिख देता हूं तैंतीस सही एक बटा तीन दिन में। बात क्लियर है ना? यानी तैंतीस सही एक बटा तीन दिन में काम क्या हो जाएगा? कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो आज की वीडियो में बस इतना ही। हमें उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और आपको बहुत फायदा भी हुआ होगा। तो अगर लगता है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है और आपको इससे फायदा हुआ है तो इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों में थोड़ा शेयर भी कर दीजिए इसको, क्योंकि जितने लोगों के पास ये जाएगा उतने लोगों का और भला होगा। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद।